की डेट की इसकी ये देख लें, तकरीबन छत्तीस डॉलर आज की डेट में इसकी अर्निंग हुई है। यहाँ पे ये देखिए यूनाइटेड स्टेट लोकेशन आ रही है इस चैनल की, कि मतलब रिस्टोरेशन कार आ गया, एएसएमआर आ गया, बाइक आ गई, शॉर्ट्स आ गई, कीवर्ड सर्च कर रहा हूँ, फुटबॉल हाईलाइट। अगर आप इस तरह वीडियो यूज करेंगे तो आपको एलो।
तो स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि प्रीमियम कंटेंट पे हमने कैसे काम करना है। बहुत ज़्यादा बंदे मुझे यही कहते थे कि Tariq भाई प्रीमियम कंटेंट पे ऊपर एक ऐसी क्लास हमें दें जिसके ऊपर हमारे सारे डाउट्स क्लियर हो जाएं। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आपने प्रीमियम कंटेंट को यूज़ करते हुए कैसे Facebook से पैसे कमाने हैं। ऐसा कंटेंट बताऊंगा, ऐसे तरीके बताऊंगा जो मैं खुद यूज़ कर रहा हूं और आपके सामने एक अपना प्रीमियम कंटेंट वाला पेज भी रखूंगा कि आप देख सकते हैं कि वहां पे हमारी एक वीडियो वन मिलियन के करीब पहुंच चुकी है और वो सारा का सारा प्रीमियम कंटेंट है। तो अगर आप इस क्लास को अच्छी तरह देख लेते हैं तो आपको प्रीमियम कंटेंट पे कोई भी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है। इससे पहले दो क्लासेस पे आपने मुझे बहुत अच्छा रिस्पांस दिया है और आपने वो अच्छी तरह से सीखी है। तो आज की इस वीडियो को देखने के बाद प्रीमियम कंटेंट के ऊपर जितने भी आपके डाउट्स हैं वो भी दूर हो जाएंगे। तो पिछली दो क्लासेस की तरह आपने इस क्लास में भी इंटरेस्ट शो करवाना है। अगर आपको ये क्लास अच्छी लगे तो इसको आपने लाइक ज़रूर करना है और अगली क्लास किस टॉपिक पे होनी चाहिए इस वीडियो में कमेंट ज़रूर करना है। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पे पहली दफ़ा आए हैं तो इसको आपने सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि यहाँ पे मैं आपको Facebook से अर्निंग कैसे करनी है वो सारे मेथड फ्री में बताता हूँ। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पे।
तो फ्रेंड्स, जो चीज़ मैं आज आपको बताने वाला हूँ ना वो है प्रीमियम कंटेंट के प्रीमियम कंटेंट होता क्या है, असल में प्रीमियम कंटेंट को कैसे यूज़ करना है। और ये हमारी क्लास नंबर थ्री है। अगर आपने पहली दो क्लासेस मिस कर चुकी हैं तो मैंने इसी चैनल पे प्लेलिस्ट बनाई हुई है अपने मुकम्मल कोर्स की, आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं और उसके ऊपर काम कर सकते हैं। याद रहे कि अगर आप चीज़ स्टेप बाय स्टेप करेंगे तो आपको समझ आएगी। तो सबसे पहले आपने इस प्रीमियम कंटेंट की रिक्वायरमेंट को समझ लेना है कि अगर आपके पास ये रिक्वायरमेंट मौजूद है या आपको इन चीज़ों की समझ है तो तब आपने प्रीमियम कंटेंट पे काम करना है, अदरवाइज़ आपने काम नहीं करना। तो इसके लिए आपको मतलब मोनेटाइज पेजेस की ज़रूरत होगी। अब वो पेजेस कितने होंगे ये आपके अपने ऊपर पे डिपेंड करता है, लेकिन अगर मैं कहूँ कि एक पेज भी आपके पास है तो वो बहुत है। अगर एक पेज पे भी आप काम करेंगे तो ईज़िली मतलब पैसे कमा सकेंगे। उसके बाद आपको ज़रूरत होगी Facebook आईडीज़ की। अब वो आईडीज़ कितनी होनी चाहिए, कौन सी होनी चाहिए, वो सारी चीज़ें इसी क्लास के अंदर मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद जो नेक्स्ट चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ वो है Facebook के ऊपर जो हमने कंटेंट चलाना है ना वो चलाना है। अब मोस्टली बंदों को यही लगेगा कि आईडीज़ कहाँ से लेनी है, वो भी मैं आपको बता दूंगा, लेकिन आपने जो कंटेंट यूज़ करना है ना सबसे ज़्यादा फोकस आपने उसके ऊपर करना है। अगर आप अच्छा कंटेंट फाइंड कर लेते हैं तो आप यकीन करें
10 पेजेस पे जो कि आप मूवीज़ या डब्ल्यू डब्ल्यू ई चलाते हैं उनसे बेहतर ये पेज चलेगा। उसके बाद आपने उसकी जो एडिटिंग करनी है, ऐसी एडिटिंग करनी है जिसके ऊपर आपको ना तो कोई स्ट्राइक आए, ना ही आपके पेज पे एलओसी आए और ना ही आपके पेज की मोनेटाइजेशन में कोई इशू आए। तो ये चीज़ भी आपकी रिक्वायरमेंट में शामिल है। और लास्ट में जो आपने वीडियो अपलोड करनी है ना, उस टाइम का भी आपको पता होना चाहिए, आपके पास मुकम्मल उसकी समझ होनी चाहिए। तो ये सारी क्लास आज मैं आपको इसी टॉपिक के ऊपर दूंगा। होप्स हो कि जितने भी आपके डाउट्स हैं वो सारे आपके क्लियर हो जाएंगे। बहुत ज़्यादा लोगों के पास नॉलेज होता है ये सब कुछ, लेकिन उनको सही तरीके से समझ ही नहीं होती कि स्टार्ट कहाँ से लें। तो यकीनन ये एक बहुत ही अमेजिंग सी क्लास आपके लिए होने वाली है। तो बिना टाइम वेस्ट किए सबसे पहली जो चीज़ है वो है हमारी इन्फॉर्मेशन, जो कि मैंने आपको लास्ट 3-4 मिनट में दी है। उसके बाद जो आपने ये इन्फॉर्मेशन ले लेनी है ना, तो फिर आपने पहले स्टेप की तरफ बढ़ना है कि आपने कंटेंट कहाँ से फाइंड करना है। तो यहाँ पे ये देखें, ये एक पेज मैं आपके सामने अपना दिखा रहा हूँ, ये premium कंटेंट वाला पेज है। इसकी वीडियो भी दिखाऊंगा और इसकी आपको पोस्टें भी दिखा देता हूँ कि कैसे इसकी वीडियोस वगैरह वायरल जा रही हैं, कितनी वायरल जा रही है, कितने डॉलर बन रहे हैं, कितने व्यूज़ आ रहे हैं और किस तरह आ रही हैं। तो premium कंटेंट कुछ इस तरह का होता है जिसमें हम कोई रिस्टोरेशन वाली वीडियोज़ मतलब चलाते हैं या आपको मतलब कोई ना कोई मशीनरी वर्क दिखाते हैं। वैसे premium कंटेंट एक और तरह का भी होता है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ, लेकिन हम जो मोस्टली यूज़ करते हैं वो कुछ इस तरह का premium कंटेंट होता है। तो ये premium कंटेंट की इंफॉर्मेशन में आता है, अगर आपके पास इंफॉर्मेशन है तो आप इजीली इसको हासिल कर लेंगे। अब एक और premium कंटेंट होता है, यहाँ पे मैं कीवर्ड सर्च कर रहा हूँ फुटबॉल हाईलाइट। तो यहाँ पे ये देखें, ये कुछ premium कंटेंट इस तरह का भी होता है। गोरे इस तरह का कंटेंट सबसे ज़्यादा देखते हैं और ये वाला कंटेंट सबसे ज़्यादा रेकमेंड होता है। जो गोरे मतलब कोई भी स्पोर्ट्स, मतलब वो रग्बी खेलते हैं, फुटबॉल खेलते हैं, बास्केटबॉल खेलते हैं, डब्ल्यू डब्ल्यू ई को देखते हैं, तो ये premium कंटेंट के ही अंदर आता है। लेकिन यहाँ पे हमें बहुत ज़्यादा स्ट्राइक आएंगी अगर वो वाला यूज़ करेंगे। लेकिन अगर हम मतलब जो मैंने आपको अपना पेज दिखाया इस तरह का पेज या इस तरह का कंटेंट हम चलाएंगे तो आपको कभी भी स्ट्राइक नहीं आएगी। अब बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल कि इसको फाइंड कैसे करें, तो इसको आप फाइंड करने का बहुत ही आसान सा तरीका है। या मैं आपके सामने अभी फाइंड करके भी दिखाता हूँ कि किस तरह आपने फाइंड करना है। आपने यहाँ पे एक कीवर्ड सर्च करना है रिस्टोरेशन। जैसे ही आप सर्च करेंगे ना तो आपके सामने बहुत ज़्यादा मतलब वीडियोस आ जाएंगे, लेकिन आपने दोबारा सर्च बार में क्लिक करना है तो यहाँ पे ये देखें रिस्टोरेशन के ऊपर ही हमें रिस्टोरेशन की काफ़ी ज़्यादा कैटेगरीज आ गई हैं। ठीक है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे रिस्टोरेशन कार आ गया, ए एस एम आर आ गया, बाइक आ गई, शॉर्ट्स आ गई, हाउसेज आ गए, पाकिस्तान आ गया, वॉचेज़ आ गई, नाइफ आ गई। मतलब यहाँ पे हर तरह का मतलब हमें अब किस्में मिल रही हैं कि कौन सी मतलब कैटेगरी की तरफ जाएं। तो जो आपको बेस्ट लगे आपने यहाँ से वो निकालनी है।
एक चीज़ के पीछे ही नहीं लग जाना, लकीर के फ़कीर नहीं बनना। एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे मैंने रिस्टोरेशन वॉच वाली मतलब वीडियोस निकाली हैं। तो सबसे पहले आप क्या करते हैं, जो आप करते हैं, आप क्रिएटिव कॉमन का मतलब फिल्टर लगाते हैं, मैं वो नहीं लगा रहा। क्यों नहीं लगा रहा? क्योंकि जब भी लोग मतलब प्रीमियम कंटेंट फाइंड करते हैं तो क्रिएटिव कॉमन की वीडियो उठाते हैं। अगर आप भी वही वीडियो उठाएंगे तो आपको वो मतलब ईजिली एलओसी दे देगा। तो आपने ऐसा नहीं करना, आपने डायरेक्ट आपने कोई फिल्टर नहीं लगाना, सिर्फ दिस वीक वाला फिल्टर लगा लेना है, ठीक है। दिस वीक वाला फिल्टर लगाएंगे तो यहाँ पे ये देखें जितने भी बड़े क्रिएटर हैं ना उनकी वीडियो आप यूज़ नहीं कर सकते, लेकिन यहाँ पे ये देखें बड़े बड़े चैनल्स की वीडियो आप यूज़ कर सकते हैं। कैसे यूज़ करनी है, सबसे पहले आपने वो वीडियो ओपन करनी है। जैसे ही आप ओपन करेंगे तो यहाँ पे कुछ इस तरह से आ जाएगा, आपने डायरेक्ट उसका चैनल ओपन कर लेना है। तो मैं उसका चैनल न्यू टैब में ओपन कर लेता हूँ और उसके बाद डायरेक्ट इसके अबाउट में चला जाता हूँ। अबाउट में जाने के बाद यहाँ पे ये देखिए यूनाइटेड स्टेट लोकेशन आ रही है इस चैनल की, कि मतलब ये यूएसए से मैनेज हो रहा है। उसके बाद ऊपर इसकी जीमेल भी लिखी हुई है, आप इसने भी मतलब सेव कर सकते हैं। और उसके बाद आपने इस चैनल का नाम कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद अब आपने क्या करना है, आपने डायरेक्ट अपने Facebook पे आ जाना है। Facebook पे आने के बाद आपने इसका नाम सर्च करना है, इससे हमें पता चल जाएगा कि ये बंदा Facebook पे काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। तो यहाँ पे जैसे ही आपने इसका नाम सर्च किया तो सबसे पहले ये पेज आ गया है। उसके बाद आपने क्या करना है, फोटोज़ या पोस्ट पे क्लिक करना है, पीपल पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको सारा डाटा मिलता जाएगा। तो ये देखें काफ़ी सारे पेज इसी नाम से बने हुए हैं। अब वन बाय वन करके आपने इसको चेक करना है। तो मुझे नहीं लगता कि ये बंदा काम कर रहा है, क्योंकि जो ग्राफ मुझे शो करवा रहा है ना, तो यहाँ पे ये बंदा काम नहीं कर रहा। अब मज़ीद इसको ओरिजिनल पेज को जानने के लिए मैं यहाँ पे इसकी लोकेशन लिखूंगा यूएसए और इसको इंटर करूँगा। तो मेरे सामने ये देखें इसका डाटा नहीं आ रहा, मतलब ये पेज यूएसए से मैनेज नहीं हो रहा। लोगों ने इसके नाम के फेक पेज तो बनाए हुए हैं, लेकिन इसके ऊपर जो ओरिजिनल क्रिएटर है वो काम नहीं कर रहा। आपने इसकी लोकेशन भी कॉपी करनी है। कॉपी करने के बाद यहाँ पे आपने लोकेशन वाले ऑप्शन पे जाके ना दोबारा उसकी वही लोकेशन पेस्ट कर देनी है और फिर सर्च करना है। अगर तो ये रियल क्रिएटर अपना काम कर रहा है तो उसका पेज सामने आ जाएगा, अगर नहीं कर रहा तो ये देखें कुछ भी सर्च नहीं कर रहा। अब फॉर एग्जांपल यहाँ पे ये देखें सबसे ज़्यादा फॉलोअर जिसके हैं, हम वो पेज ओपन कर लेते हैं ताकि हो सकता है कि ये वाला पेज ओरिजिनल हो, तो इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे इसका मजीद चेक कर लेते हैं। ये देखें ये अगस्त के महीने में इसने अपलोडिंग की हुई है और लॉन्ग मतलब वीडियोस पे काम नहीं कर रहा, शॉर्ट वीडियो पे ही काम कर रहा है। इट्स मीन कि ये इसका ओरिजिनल पेज नहीं है, ये भी कोई आप जैसा बंदा, मेरे जैसा बंदा इसके ऊपर काम कर रहा है। तो इसकी वीडियो आप यूज़ कर सकते हैं, इसकी वीडियो आप चला सकते हैं। तो इसको सिंपल आपने डाउनलोड कर लेना अच्छी क्वालिटी में। तो मैं इसको डाउनलोड कर लेता हूँ। डाउनलोड करने के बाद मैं आपको बताऊंगा कि एडिट कैसे करना है। अगर हम मतलब कोई बड़ा क्रिएटर है और वो भी मतलब उस तरह की वीडियो उठाना चाहते हैं आप, तो उसके चैनल पे भी मैं आपको जाके चेक करवा देता हूँ कि हम उसके चैनल पे भी क्यों नहीं बड़े क्रिएटर की वीडियो उठा सकते। तो यहाँ पे ये देखें कि वेरीफाइड चैनल है, इसको मैं ओपन कर देता हूँ।
ओपन करने के बाद यहाँ पे आपने सेम वही प्रोसेस करना है, इसके अबाउट में जाना है। अबाउट में जाने के बाद आपने स्क्रॉल डाउन करना है। तो यहाँ पे ये देखें इसने अपने Facebook page का लिंक डाला हुआ है। तो मैं इसको ओपन करके भी दिखा देता हूँ कि ये एक्टिव है क्या नहीं है। तो यहाँ पे जैसे ही मैं इसको ओपन करता हूँ तो इसकी मैं वीडियो में जाता हूँ। वीडियो में जाने के बाद यहाँ पे ये मुझे दिखा देगा कि ये एक्टिव है कि नहीं है। तो ये देखें ये वीडियो आ गई है और ये देखें ये बिल्कुल एक्टिव है। जो जो वीडियोज़ ये यूट्यूब पे अपलोड कर रहा है सेम वो Facebook पे अपलोड कर रहा है। अगर आप इस तरह वीडियो यूज़ करेंगे तो आपको एलओसी आ जाएगा या ये बंदा आपको स्ट्राइक दे देगा। तो इस तरीके से आपने कंटेंट फाइंड करना है। तीन चार चैनल आपने फाइंड कर लिए, आपके लिए बहुत है। और यकीन करें अगर आप सही तरह से कंटेंट फाइंडिंग कर लेंगे तो आपका एक पेज एक एक साल तक भी चलेगा। मतलब लोगों के पेज चलते हैं एक मंथ पंद्रह दिन, लेकिन आपका ऐसा पेज एक एक साल और उससे भी लॉन्ग लाइफ के जा सकता है। मैं आपको अपना पेज भी दिखा देता हूँ आगे चल के कि मतलब लास्ट ईयर मैंने वो पेज स्टार्ट किया था और अभी तक चल रहा है। तो इस तरीके से आपने premium कंटेंट को फाइंड करना है। फाइंड करते वक्त आपने जो चीज़ें मैंने बताई हैं उसको आपने यूज़ करनी है। यही कुछ होता है। इसके अलावा कोई अगर आपको कहे ना कि premium कंटेंट को ये फाइंड कर लो वो फाइंड कर लो, कुछ भी नहीं होता। अब नेक्स्ट चीज़ ये है कि आपने कौन सी एडिटिंग करनी है जिसके ऊपर अगर एग्जाम्पल के तौर पे कोई बंदा पहले भी यूज़ कर रहा है तो आपने उससे डिफरेंट क्या करना है जिससे आपको ना तो स्ट्राइक आए और ना ही आपको एलओसी आए। तो वो भी बहुत आसान तरीके में मैं आपको समझा देता हूँ। कंटेंट फाइंड करने के बाद जो बेस्ट चीज़ है वो है आपकी एडिटिंग। अगर आपकी एडिटिंग में जान होगी तो आपका वो premium कंटेंट मतलब वर्क करेगा। अगर आपकी एडिटिंग में जान नहीं है ना तो वो premium कंटेंट आपका वर्क नहीं करेगा। चाहे आप जितनी मर्जी उस पर शेयरिंग दे लो, जितने मर्जी ग्रुप्स फाइंड कर लो, जितनी मर्जी एफर्ट कर लो, आपका वो कंटेंट वायरल नहीं जाने वाला। तो ये दो चीज़ें आपने ध्यान में रखनी है। आप एडिटिंग कैसे करनी है, सिंपल हमारी वीडियो डाउनलोड हो चुकी है, आपने फिल्मोरा ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ से वो वीडियो यहाँ पे इंपोर्ट कर लेनी है। इंपोर्ट करने के बाद अब आपने पहला काम क्या करना है, इसको मेन ट्रैक पे लेके आना है, ठीक है। बहुत ईजी है, मोबाइल में आप ये नहीं कर सकते क्योंकि मोबाइल में ये ग्राफिक चीज़ें नहीं आएंगी और आपको ये वाला मतलब सॉफ्टवेयर यूज़ करना ही पड़ेगा। मोस्टली लोग कहते हैं कि फिल्मोरा 9 कहाँ से ले, तो आप गेट इनटू पीसी से जाके ले सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आपने इस वीडियो को ऐसे करके चेक कर लेना है, मतलब यहाँ से पकड़ के एंड तक लेके जाना है कि कोई वाटर मार्क तो यूज़ नहीं कर रहा, कोई अपना फेस कैम तो इसके अंदर शो नहीं कर रहा, कोई म्यूज़िक वगैरह तो ये यूज़ नहीं कर रहा। तो अगर ये नहीं कर रहा तो फिर ठीक है, अगर ये कर रहा है तो फिर आपने क्या करना है, आपने मतलब पिक्सल पे आ जाना है। पिक्सल एक ऐसी वेबसाइट है जो कि मैं ओपन कर रहा हूँ, यहाँ पे ये देख लें, आप लोगों भी देख लें कि यहाँ पे आप किसी किस्म का भी कॉपीराइट फ्री चीज़ें उठा सकते हैं और उसको आप Facebook पे भी यूज़ कर सकते हैं और यूट्यूब पे भी यूज़ कर सकते हैं, आपको कोई इशू नहीं होगा। तो यहाँ पे मैंने एक मतलब कीवर्ड सर्च किया है फेस रिएक्शन। यहाँ पे आपने वीडियो वाला फ़िल्टर लगा लेना है और फिल्टर लगाने के बाद फिर आपने इसको सर्च कर लेना है। तो जैसे ही आप इसको सर्च करेंगे तो आपके सामने बहुत ज़्यादा ऐसे बंदों की वीडियोस आ जाएंगी जो कि सिर्फ और सिर्फ फेस रिएक्शन दे रहे हैं। तो यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे आप देख लें कि आपको बहुत ज़्यादा मतलब लोग मिल जाएंगे जो कि सिर्फ और सिर्फ अपना फेस शो करवा रहे हैं और फेस के ऊपर जो भी गुस्सा, हैप्पी या सैडनेस
शो करवा रहे हैं। तो आपने क्या करना है, आपने यहाँ से आके ना लार्ज फाइल को सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ से आपने हॉरिजॉन्टल वाला फिल्टर लगा लेना है। तो आपके सामने कुछ इस तरह का आ जाएगा, मतलब लेंथ ही। तो यहाँ से आपको जो अच्छी लगे दो तीन वीडियोस आपने डाउनलोड कर लेनी है, बहुत हैं, आपकी लाइफ टाइम भी चल जाएंगी। तो यहाँ पे आपके सामने ये देखें, मैं कुछ इस तरह इसको क्लिक करूँगा और इसको यहाँ से डाउनलोड करूँगा तो मेरे सामने ये ईजिली डाउनलोड होके आ जाएगी। तो इस तरीके से आपने इसको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद अब आपने यहाँ पे वापस आना है। वापस आने के बाद आपने सेम उसी एडिटर में आ जाना है, मतलब फिल्मोरा में। तो ये चीज़ आपने लाजमी करनी है प्रीमियम कंटेंट के ऊपर। अगर आप नहीं करते तो फिर ना कहना कि Tariq भाई आपने सही बताया नहीं है। उसके बाद आपने इसका साउंड कुछ इस तरह से ख़त्म कर देना है। यह वीडियो का साउंड है जो कि वीडियो में ओरिजिनल साउंड है, तो आपने इसको पकड़ के ऐसे ख़त्म कर देना है। ख़त्म करने के बाद अब आपने क्या करना है, नेक्स्ट काम आपने इसके ऊपर सबसे पहले फ्रेम चेंज करने हैं। फ्रेम आपको पता ही है कि हम वन बाय वन का ही हमेशा लगाते हैं, लेकिन उससे पहले जो हमने अभी एक वीडियो डाउनलोड किया उसको भी आप फिल्मोरा में ले आएँ ताकि एडिटिंग में हमारी आसानी हो सके। बहुत ही सिंपल और आसान सी एडिटिंग है, परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो लोग मतलब परेशान होते हैं ना तो वो ये ध्यान से देख लें। तो सबसे पहले आपने यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे ये एक छोटा सा कंप्यूटर बना हुआ है, इसके ऊपर आपने रेशो सेलेक्ट करनी है कि इस वीडियो की रेशो कितनी होनी चाहिए। तो यहाँ पे आपको दो तीन ऑप्शन मिल जाएंगे, आपने वन बाय वन करके इसको ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपकी जो एग्जैक्ट रेशो आ गई है ना वो वन बाय वन की है। अब जो वीडियो की रेशो है वो आपने कैसे सिलेक्ट करनी है, आपने क्रॉप एंड जूम में जाना है और यहाँ से भी आपने इसको वन बाय वन कर देना है, तो आपकी वीडियो कुछ इस तरह से आ जाएगी। अब नेक्स्ट स्टेप आपने क्या करना है, आपने यहाँ से पकड़ना है एक कोने से ऐसे करके सेंटर में ले आना और यहाँ से पकड़ के इसको भी ऐसे करके सेंटर से लेके उधर ले जाना है। मतलब इसकी साइड आपने चेंज कर देनी है, मतलब इसको उल्टा कर देना है। उल्टा करने से आपकी राइट वाली लेफ्ट हो जाएगी चीज़, लेफ्ट वाली राइट में शो करेगी, जैसे एक मिरर शो करता है, ठीक है। तो इस तरीके से आपकी जो अगर एग्जांपल के तौर पे कोई और बंदा भी ये वीडियो यूज़ कर रहा है ना तो 90% चांसेस हैं कि हम उससे बच जाएंगे, ठीक है। तो उसके बाद आपने नेक्स्ट काम क्या करना है, आपने ये लगाने के बाद एक और ट्रैक ऐड करना है। यहाँ पे ट्रैक ऐड करने के बाद आपने इस क्रॉसहेयर को पकड़ के ना वीडियो के एंड तक ले जाना है और यहाँ एंड से ना चंद इंटरेस्टिंग क्लिप आपने निकालने हैं जो कि सिर्फ और सिर्फ दो तीन सेकंड्स के हों। फॉर एग्जांपल यहाँ पे ये देखें कुछ इस तरह का इंटरेस्टिंग आ रहा है। मैं क्या करूँगा, यहाँ से थोड़ा सा इसको लेंथी कर लेता हूँ, यहाँ पे इसको क्रॉप करूँगा, थोड़ा सा आगे जाके इसको क्रॉप करूँगा और इसको ऊपर वाले ट्रैक पे ले जाऊँगा। अब ऊपर वाले ट्रैक में ले जाने का मतलब यह है कि हम इस प्रीमियम कंटेंट के ऊपर हुक ऐड कर रहे हैं। अगर आप हुक ऐड नहीं करना चाहते तो आपका फिर भी ये प्रीमियम कंटेंट प्रीमियम कंटेंट ही रहेगा और लोगों को देखने में थोड़ा सा अजीब लगेगा। लेकिन मैं इंटरेस्टिंग चीज़ वीडियो के स्टार्ट में लेके जा रहा हूँ जो कि वीडियो वायरल करने में बहुत ही अहमियत का हामिल है। अगर आपके पहले तीस सेकंड्स इंपॉर्टेंट है, अच्छे हैं, उसमें जान है, तो डेफिनेटली लोग एक मिनट आपकी वीडियो में रुकेंगे। तो जब एक मिनट वीडियो आपकी रुकेंगे तो Facebook का एल्गोरिथम ये कहता है कि हम आपको रेकमेंड करेंगे अगर कम से कम व्यूअर आपकी वीडियो पे एक मिनट रुकता है तो। इसी तरीके से आपने हुक क्रिएट कर लेनी है, आपने अपनी मर्जी से करनी है, मैं सिर्फ आपको दिखाने के लिए यहाँ पे कर रहा हूँ। तो ये करने के बाद अब आपने क्या करना है, आपने ट्रैक को ख़राब नहीं करना, आपने सिंपल क्या करना है, जो ऊपर वाला ट्रैक है इसकी सारी वीडियोस को ऐसे सिलेक्ट करना है और मेन पे ले जाना है, मतलब फ्रंट पे ले जाना है, ठीक है। तो मैं इसको फ्रंट पे ले आया हूँ, सबको मतलब एक जगह पे इकट्ठा कर देना है। इकट्ठा करने के बाद आप नीचे वाला ट्रैक भी ऊपर लेके जाना है कुछ इस तरह से। ये देखें कुछ इस तरह से मैंने ऊपर ले गया हूँ, ये वाली चीज़ें भी ऊपर ले जाना, मतलब सारा एक ट्रैक के अंदर ले आएंगे तो हमारी वीडियो एक ट्रैक के ऊपर आ जाएगी और एक सीक्वेंस में आ जाएगी और देखने वाला का कोई पार्ट भी मिस नहीं होगा और देखने में भी अच्छी लगेगी। तो ये सिंपल सी चीज़ें हैं जो कि आपने करनी है। उसके बाद आपने क्या करना है, आपने वो फेस जो हमने डाउनलोड किया था उसको ड्रैग करके यहाँ से कुछ इस तरह से नीचे ले आना है। जैसे आप नीचे लेके आएंगे तो ये फेस भी हमारी वीडियो के ऊपर आ जाएगा। अब ऊपर आने के बाद हमने इसको भी थोड़ा सा क्रॉप करना है क्योंकि ये काफ़ी बड़ा फ्रेम है। क्रॉप करने से इसकी साइज़ हमने छोटा करना है ताकि हमारी वीडियो देखने में अच्छी लगे। तो ये देखें, ये मैं इसको स्ट्रेट यहाँ पे लेके कुछ इस तरह से आ जाता हूँ। आने के बाद मैं क्या करूँगा, इसके ऊपर राइट क्लिक करूँगा और क्रॉप एंड जूम में जाके ना इसको भी हम थोड़ा सा क्रॉप कर लेंगे। ये आपने ज़रूर करना है, जितना आपको चाहिए सिर्फ आपने उतना ही रखना है। ज़्यादा करेंगे तो आपका फ्रेम ठीक नहीं आएगा, देखने वाला आपकी वीडियो नहीं देखेगा। तो ये देखें कुछ इस तरह से इसको ऊपर ले जाना है, यहाँ से साइडों से हमें पार्ट नहीं चाहिए तो आपने कुछ इस तरह से करके इसको सिंपल ओके सेंटर में ला के ओके कर देना है। अब ओके करने के बाद ये देखें ये हमारा फ्रेम चेंज हो गया है। अब इसको आपने एक कोने से पकड़ना है और पकड़ने के बाद किसी एक कोने में फिट करके कुछ इस तरह से इतना कि हमारा जो फोर कोनों वाला हिस्सा ना उसमें से एक कोना इजीली उसमें आपने इसको फिट कर देना है। अब इससे क्या होगा, इसके ऊपर ये फेस रिएक्शन दे रही है, हमारी वीडियो कुछ इस तरह से देखने को मिलेगी। ये देखें ये कुछ इस तरह से हमारी वीडियो लग रही है, तो बहुत ही देखने में अच्छी लग रही है और ऊपर एक फेस रिएक्शन भी हो रहा है जिससे ये ओरिजिनल कंटेंट मतलब कंसीडर होगा और होगा ये प्रीमियम कंटेंट की कैटेगरी में। तो उसके बाद आपने क्या करना है, जो पहले आपने जो हुक डाली हुई ना उनकी स्पीड आपने दो तक लेके जानी है, ठीक है। स्पीड एंड ड्यूरेशन में जाना है और यहाँ से ये वन होगा, इसको आपने दो कर देना और सारे मतलब तीन चार जो पार्ट आपने निकाले हैं ना वो आपने ले जानी है। पूरे मेन ट्रैक की आपने स्पीड तेज़ नहीं करनी, सिर्फ आपने जो हुक डाली हुई है उनकी आपने स्पीड आपने दो तक इंक्रीज़ कर देनी है, टू एक्स कर देनी है। और उसके बाद जो मेन ट्रैक होगा उसकी आपने 1.2 से लेके 1.4 तक रख सकते हैं। ये हमारा मेन ट्रैक है, ठीक है। इसको मैं 1.1 से लेके 2 से लेके 1.4 तक इंक्रीज़ कर लूँगा और उससे पहले जो पार्ट है वो टू एक्स तक कर लूँगा। इससे ये है कि हमारे जो थोड़ी सी लेंथ है वो कम हो जाएगी और वीडियो की स्पीड थोड़ी सी चेंज हो जाएगी, जिससे अगर फॉर एग्जांपल कोई चीज़ आ भी रही है ना तो वो हमारी मतलब वीडियो में ओरिजिनल कंसीडर की जाएगी। अब आपने क्या करना है, ये फेस रिएक्शन वाली जो चीज़ है ना उसको आपने पूरी वीडियो तक एक्सपेंड करना है कॉपी करके। एग्जाम्पल के तौर पे ये मैंने कॉपी किया, ठीक है। फिर मैं इसको कॉपी करता हूँ, जहाँ से ये ख़त्म होगी वहाँ से ये शुरू होगी, ठीक है। तो इसको आपने कंट्रोल सी और कंट्रोल we से ना ऐसे करके पूरी वीडियो पे फिट कर देना। ये देखें जैसे ही आप कंट्रोल सी से कंट्रोल we करेंगे ना तो ये सारी वीडियो पे ऐसे चली जाएगी और जो फालतू वाला पार्ट होगा आपने ईजिली उसको यहाँ से ख़त्म कर देना है, डिलीट कर देना है। अब ये हमारी वीडियो पूरी लेंथ के ऊपर आ चुकी है, फेस रिएक्शन भी आ चुका है और हमारी लेंथ भी आ चुकी है।
अब आपने एक काम और करना है, आपने इसके ऊपर बैकग्राउंड म्यूज़िक ऐड करना है। बैकग्राउंड म्यूज़िक ऐड करने का मकसद ये होता है कि लोग हमारी वीडियो के साथ इंटरटेनमेंट में हो और एंगेज भी बरकरार रहे, जिससे ऑडियंस देर तक हमारी वीडियो के ऊपर रुके। अब वो आपने क्या करना है, मैंने पहले डाउनलोड किया हुआ है, आपने Facebook म्यूज़िक स्टूडियो से जाके, सॉरी क्रिएटर स्टूडियो से जाके वहाँ से Facebook लाइब्रेरी से वो म्यूज़िक डाउनलोड कर लेना। मैंने पहले ही डाउनलोड करके रखा है तो मैं इसको इंपोर्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे ये देखें, आप भी वो इंपोर्ट कर सकते हैं। मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो भी बनाई हुई है, डिस्क्रिप्शन में आपको उसका भी लिंक मिल जाएगा, आपने वो भी देख लेना है कि कैसे Facebook का म्यूज़िक यूज़ करना है। उसके बाद सेम आपने इसको कुछ पकड़ के ना कुछ इस तरह से आपने इसकी भी थोड़ी सी स्पीड कम कर देनी है, सॉरी इसकी वॉइस कम कर देनी है। तो ये हमारा आ गया है। सबसे पहले इसकी वॉइस कितनी रखनी है, माइनस ट्वेंटी या माइनस सत्रह के अंदर इसकी वॉइस वॉल्यूम रखनी है, ठीक है। इससे ये होगा कि ना वॉल्यूम ज़्यादा होगा ना कम होगा और देखने वाले को ये बुरा नहीं लगेगा। तो उसके बाद आपने सिंपल इसको भी पूरे ट्रैक पे एक्सपेंड कर देना है, कंट्रोल सी कंट्रोल वी से, तो ये आपकी वीडियो के ऊपर कुछ इस तरह से बैठ जाएगा। म्यूज़िक लेते वक्त आपने एक चीज़ का ख्याल रखना है कि म्यूज़िक के अंदर कोई ऐसा सॉन्ग ना हो जो कि कॉपीराइट फ्री ना हो। अगर वो कॉपीराइट फ्री है तो आप उसको यूज़ कर सकते हो, लेकिन अगर अब वो कॉपीराइट फ्री ना हुआ तो आपको सबसे पहले जो स्ट्राइक आएगी साउंड से आएगी और आपके पेज की क्वालिटी ख़राब हो जाएगी। तो साउंड को सिलेक्शन के टाइम ना आपने बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। अगर आप ये काम कर लेते हैं तो उसके बाद आपने नेक्स्ट स्टेप क्या करना है, आपने सिंपल ये देख लें, मैंने आपको प्ले करके भी चेक करवा दिया, कुछ इस तरह की हमारी वीडियो लग रही है, तो आपने इसको सेव कर लेना है। तो ये सारी हमारी मतलब वीडियोस बन चुकी है, आपने सिंपल इसको एक्सपोर्ट कर लेना है और एक्सपोर्ट करने के बाद आप इसको यूज़ कर सकते हैं अपने Facebook पेजेस पे। तो कंटेंट फाइंडिंग से लेके कंटेंट एडिटिंग तक मैंने आपको अभी तक बता दिया है। होप्स हो कि ये वीडियो आपको अच्छी लग रही होगी और आपको ये नॉलेज समझ आ रहा होगा। अगर समझ आ रहा है तो अपने भाई के लिए एक लाइक ज़रूर करें और एक कमेंट भी कर दें कि Tariq भाई आप सही जा रहे हैं, आपको समझ आ रही है, ठीक है। तो एक्सपोर्ट आपने अच्छी क्वालिटी में करनी है। अगर आप अच्छी क्वालिटी में करेंगे तो ज़ाहिर बात है Facebook पे अच्छी क्वालिटी ही आएगी। तो यहाँ पे ये देखें, ये नेक्स्ट स्टेप आपने क्या करना है, अब हमने इसको अपलोड करना है। premium कंटेंट को अपलोड करने का भी एक टाइम होता है। एग्जाम्पल के तौर पे मैं पाकिस्तानी टाइम आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे ये देखें, मैं इसको व्यू करता हूँ। यहाँ पे अभी अगस्त का महीना चल रहा है और टाइम क्या हो रहा है, टाइम भी मैं आपको दिखा देता हूँ। जिस टाइम मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ आपके सामने मेरा टाइम आ जाएगा। तो रात के तकरीबन दो बज रहे हैं, ठीक है, डेढ़ हो गया रात का। और अभी मैं अगर आपको कहूँ कि ये अभी आप अपलोड करेंगे तो ये टाइम आपका ठीक नहीं रहेगा। अब Rdp के अंदर मैं ऑन करके आपको दिखाता हूँ कि एग्जैक्ट टाइम आपने कौन सा अपलोडिंग के लिए रखना है। तो यहाँ पे ये मैं एक Rdp लॉगिन कर रहा हूँ। जैसे ही हमारी Rdp लॉगिन होती है मैं आपको सही मालूमात देता हूँ कि आपने किस टाइम अपलोड करना है। तो ये हमारी Rdp ऑन हो गई है। सबसे पहले मैं आपको अपनी लोकेशन बता दूं कि premium कंटेंट को मैं कहाँ से यूज़ कर रहा हूँ। तो ये
सैन जोस के नाम से एक अमेरिका की सिटी है, ठीक है, इसकी मैं लोकेशन यूज़ कर रहा हूँ। तो इसका भी मैं टाइम अपनी स्क्रीन पे यहाँ पे शो करवा देता हूँ। तो यहाँ पे ये देख लें आठ बजे है रात के, ठीक है, यहाँ पे हमारे पाकिस्तानी रात के दो बज रहे हैं और यहाँ पे रात के तकरीबन साढ़े आठ हुए हुए हैं। अब आपने क्या करना है, पाकिस्तान और यूएसए का जो डिफरेंस है छः घंटे का है। एग्जाम्पल के तौर पे अब अगर आपने अपलोड करना है ना तो वो दोपहर तकरीबन दो से तीन बजे आपने प्रीमियम कंटेंट को अपलोड करना है पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक। तो अगर आप राइट टाइम में वीडियो अपलोड करेंगे तो डेफिनेटली आपको ज़्यादा व्यूज़ आएंगे, क्योंकि वहाँ के लोग ज़्यादा एक्टिव होंगे और आपने दिखाना भी उनको है। तो इस तरह से आपने मतलब प्रीमियम कंटेंट के लिए एक मखसूस टाइम पे आपने अपनी वीडियो पेज पे पब्लिश करनी है। वीडियो को आपने डायरेक्ट अपलोड करना है, लाइव नहीं करना या ओबीएस से लाइव नहीं चलाना, डायरेक्ट आपने अपलोड करना है। जैसे ही उसका डॉलर ग्रीन हो तो आपने इसको शेयरिंग देना स्टार्ट कर देनी है। अब बात करते हैं कि इस प्रीमियम कंटेंट को वायरल कैसे करना है, कौन सी ऐसी चीज़ है कि जो आपके पेज को वायरल कर सकेगी, प्रीमियम कंटेंट के लिए कितने ग्रुप्स चाहिए होंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले तो मैं आपको अपना एक पेज दिखा देता हूँ जो कि मैं वायरल कर रहा हूँ। तो सबसे पहले तो आप इसके पेज पे आ जाता हूँ, नूब गेमिंग के नाम से मेरा ये पेज है। यहाँ पे ये देख ले, कोई भी वायलेशन नहीं है, डॉलर इसका ग्रीन है, कितने पैसे बना रहा है वो भी आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे आपके सामने। तो सबसे पहले यहाँ पे ये एक वीडियो देख लें, तकरीबन वन मिलियन हमारी क्रॉस करने वाली है। इसके ऊपर वन मिनट व्यूज़ एक लाख प्लस हैं, थर्टी सेकंड सॉरी तीन सेकंड व्यूज़ हमारे तकरीबन सात लाख सत्रह हज़ार हैं। इसकी अगर मैं वीडियो में आऊँ तो यहाँ पे ये देख लें, आपके सामने वीडियोस भी आ जाएंगी। ये वीडियो पे आप देख सकते हैं सेम वही व्यूज़ हैं सात लाख सत्रह हज़ार। और उसके बाद मैं यहाँ पे अगर दिखाऊँ आपको तो ये कुछ इस तरह से वायरल हो रही है। अब इसके पीछे एक चीज़ है जो कि मैं आपको अभी दिखाता हूँ और आपको समझाता हूँ कि आपने कैसे वायरल करनी है। तो आज की डेट की इसकी ये देख लें, तकरीबन छत्तीस डॉलर आज की डेट में इसकी अर्निंग हुई हुई है। यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं। और ये डेली बेसिस पे पंद्रह बीस पंद्रह बीस पैसे बना रही है। लेकिन मोस्टली जो इसकी ऑडियंस है वो हमें इंडिया से ज्वाइन कर रही है। मोस्टली इसके जो व्यूज़ आ रहे हैं इसकी वजह से इसका आरपीएम और सीपीएम काफ़ी लो है। तो यहाँ पे मैं वीडियो को प्ले भी कर देता हूँ और वीडियो की डेट भी दिखा देता हूँ कि किस टाइम मैंने इसको पब्लिश किया था। ये वही वीडियो है, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं बाईस दिसंबर दो हज़ार बाईस को मैंने ये पेज रन किया था और अभी तक ये पेज चल रहा है, कोई इसके ऊपर इशू नहीं है। इसी वीडियो के ऊपर मेरा लोगो भी लगा हुआ है। अगर किसी भाई को शक है तो ये पेज का नाम सर्च करके जाके चेक कर ले कि earn with tariq का लोगो हर वीडियो पे लगा हुआ है और आपको ये प्रूफ हो जाएगा कि ये Tariq भाई का ही पेज है, ठीक है। क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग कहते हैं लो आप तो अपना पेज नहीं दिखाते, लेकिन यहाँ पे मैंने आपको लाइव प्रूफ दिखा दिया है। अब वायरल होने का पीछे इसकी मेन रीज़न है इसकी शेयरिंग। यहाँ पे ये देखिए वन पॉइंट
के शेयरिंग इस पेज पे, इस वीडियो पे सॉरी हुई हुई है, मतलब 1400 शेयरिंग इस पे हुई हुई है जो कि हमने दी है। अब प्रीमियम कंटेंट की एक ख़ास बात यह है कि जितना ज़्यादा आप इसको शेयरिंग करोगे ना उतनी ही ज़्यादा इस पे व्यूज़ आएंगे। हर वीडियो पे आप देख लें 500-600 शेयरिंग हुई हुई है, कोई ऐसी वीडियो नहीं है जहाँ पे हमने शेयरिंग ना दी हो। अब जो लोग आपको ये कहते हैं कि प्रीमियम कंटेंट के रेंटेड Group अवेलेबल है, लोगों ने अपनी प्रोफाइल के ऊपर भी लिख लिख के लगाया हुआ है और लोगों से बेफजूल पैसे ले रहे हैं, तो उनको मैं यही कहूँगा कि अपना एक पेज ऐसा दिखा दें जो आपने ये इस तरह से वायरल किया हुआ है, इतनी व्यूज़ लिए हुए हैं प्रीमियम कंटेंट के ऊपर। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि अगर आपने इसको रिकमेंडेशन में लेके जाना है, इस पेज को हमने शेयरिंग बेसिस पे व्यू लिए हुए हैं और अगर आपने इसको मतलब रिकमेंडेशन हिट करनी है तो उसके लिए ज़रूरी है कि आपके पेज पे कम अज़ कम 100 के फॉलोअर होने ज़रूरी हैं जो कि आपकी वीडियो को वॉच करे। Facebook कहता है कि अगर आपने रिकमेंडेशन हिट करनी है या आपके फॉलोअर वीडियो देखें या आपने कम शेयरिंग दी हो, तो इस तरीके से आपने अपनी वीडियो को रिकमेंडेशन में लेके जाना है फॉलोअर के थ्रू। अगर आपके पास फॉलोअर Group नहीं है, फॉलोअर नहीं है, तो आप रेंटेड Group का सहारा लेना चाहते हैं तो मैं आपको लिख के देता हूं कि प्रीमियम कंटेंट के लिए रेंटेड Group की ज़रूरत नहीं होती। अपना पैसा वेस्ट ना करें, जितने पैसे आपने रेंटेड Group पे लगाने हैं उससे आधी कीमत में आईडीज़ लेके एक अच्छा शेयरिंग सेटअप लगा लें तो वो आपके बहुत ही काम आने वाला है। तो उसके लिए मैं आपको सिर्फ और सिर्फ यही कहूँगा कि जो लोग रेंटेड Group सेल कर रहे हैं प्रीमियम कंटेंट के, वो खुदा का खौफ खाएं और गरीब बंदे के पैसे खाने से पहले एक दफ़ा सोच लें कि अगर वो रेंटेड Group इतने ही अच्छे हैं तो ख़ुद उन पे काम करके पैसे क्यों नहीं कमा देते, बजाय ये कि रेंटेड पे उनको देने पे। अब बल्क शेयरिंग आपने कैसे बनानी है मैं आपको वो दिखा देता हूँ। आपने सिंपल क्या करना है, यूट्यूब पे आना है, यहाँ पे earn with tariq सर्च करना है। सर्च करने के बाद आपके सामने मेरा चैनल आ जाएगा। मेरे चैनल पे आपको मतलब यहाँ पे एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी। ये प्लेलिस्ट में मैं चला गया हूँ और प्लेलिस्ट में जाने के बाद यहाँ पे सबसे नीचे आपको 2023 की एक Facebook शेयरिंग सेटअप की प्लेलिस्ट मिल रही है। सॉरी 2022 की है ये, यहाँ पे एक साल पहले मैंने बनाई है। तो इसके ऊपर टोटल 3 वीडियो है, अगर वो आप देख लेते हैं तो आपको ईजिली ना तो आपकी आईडी डिसेबल होगी और ना ही आपका कोई मतलब ऐसा चीज़ होगी जो कि आपको बल्क शेयरिंग में मतलब हेल्प ना करे। सबसे आसान मेथड मैंने इसको बताया हुआ है और इसी शेयरिंग मेथड के तहत को यूज़ करते हुए विदाउट आईडी डिसेबल आप अपने कंटेंट को शेयरिंग देंगे। कितनी शेयरिंग देनी है, कैसे शेयरिंग सेटअप बनाना है, सारी उस प्लेलिस्ट पे मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड किया हुआ है। और अर्निंग की अगर बात की जाए तो आपने मेरी अर्निंग ही देख ही ली है कि एक दिन में तीस डॉलर और एक मंथ में नौ सौ डॉलर ईजिली प्रीमियम कंटेंट से आप निकाल सकते हो। होप्स हो कि ये जो चीज़ मैंने आपको बताई है आपकी ये चीज़ समझ में आई है और आप इस पूरे प्रोसेस को समझ के इसके ऊपर अमल करेंगे। इसके अलावा कोई रॉकेट साइंस नहीं होती, कोई इसके पीछे कोई ऐसी एफर्ट नहीं होती जो मैंने इस वीडियो में ना बताई हो। होप्स हो कि जिस बंदों ने ये वीडियो पूरी देखी है उनको मज़ा आया होगा। अगर मज़ा आया तो लाइक कर दें, चैनल पे नए तो सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफिज़।